Hello everyone, welcome to Fathom Academy. I am Mohd Sadiq. Last time हम लोगों ने रे ऑप्टिक्स में लेंस मेकर्स फार्मूला और कॉन्केव कॉन्वेक्स लेंस, उसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव नेगेटिव कब होती है, कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग नेचर क्या होता है लेंसेज का, और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट वेरिएशंस डिस्कस किए थे। साथ में हम लोगों ने डिस्कस किया था कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव लेंसेज हैं तो उससे इमेज फॉर्मेशन कैसी होती है, अलग अलग केसेस डिस्कस किया था, कब ऑब्जेक्ट कहाँ होगा तो उसकी इमेज कहाँ पे बनेगी। आज हम बात करेंगे एक लेटरली एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट है, सर्टेन हाइट का ऑब्जेक्ट दिया हुआ है तो इमेज की हाइट क्या होगी, एंड उसी से रिलेटेड एक टर्म डिफाइन किया जाता है magnification. So let us see what is magnification for a lens. <clears throat> तो इस तरह का एक कॉन्वेक्स लेंस है और यहां पर हम सपोज कर लेते हैं एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट का जो हेड है उसको ए लिख लिया और जो इसका फुट है वो बी लिख लिया हमने। अब इसकी इमेज कहां पर बनेगी? सो लास्ट टाइम इस तरह का इमेज फॉर्मेशन कैसे करेंगे वो हमने देखा था, रूल्स क्या होते हैं उसके। सो पहली जो रे लेंगे वो हम प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रे होगी इस तरह से, ये रिफ्रैक्शन के बाद फोकस से पास हो जाएगी इस तरह से। एंड दूसरी रे हम ले सकते हैं जो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है, एंड ऑप्टिकल सेंटर से जो रे पास होती है वो अनडेविएटेड पास होती है। सो दूसरी रे हम इस तरह से ले सकते हैं, ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है, एंड then ये दोनों रेज आगे यहां मिल रही हैं। ओके, सो यहां कहीं ये मिल रही हैं तो हमारी जो इमेज है वो इस तरह से बन रही है, इन्वर्टेड इमेज बन रही है। वो भी हमने इसकी क्वालिटीज भी डिस्कस किया था। तो <clears throat> अब यहाँ पर ये A है, A की इमेज यहाँ पर बन रही है, this is A dash. ये B है, B की इमेज यहाँ पर बन रही होगी, B dash. Okay, सो यहाँ पर this is ये हमारा ऑप्टिकल सेंटर है, इसको P से हम लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं, यहाँ पर हमें हाइट, इमेज की हाइट और ऑब्जेक्ट की हाइट के बीच में एक रिलेशन एस्टैब्लिश करना है। ये जो डिस्टेंस होती है इसको हम कहते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u, and इस डिस्टेंस को हम कहते हैं इमेज डिस्टेंस v।
Okay, सो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल्स क्या होंगे, सेम होंगे, they are opposite angles. Okay, so if this angle is theta, this angle is also theta. ठीक, अब यहाँ पर हमें दो ट्रायंगल्स दिख रहे हैं, एक है ट्रायंगल ABP और दूसरा है ट्रायंगल A dash B dash P. ये दोनों ट्रायंगल्स, इनमें एक एक एंगल ऑलरेडी सेम हो चुका है। दूसरा एंगल यहाँ पर और यहाँ पर ये 90 डिग्री है, सो ऑटोमेटिकली तीसरा एंगल भी क्या होगा, सेम होगा। इस तरह से ABP और A dash B dash P ये दोनों सिमिलर ट्रायंगल्स हैं। Okay, so they are similar triangles and उसमें करस्पॉन्डिंग पार्ट्स का रेशियो सेम होगा। So triangle ABP and triangle A dash B dash P are similar. So इसमें करस्पॉन्डिंग पार्ट्स का रेशियो हम इक्वेट करा सकते हैं, that is A dash B dash upon AB is equal to क्या लिख सकते हैं हम, B dash P upon BP, ये लिख सकते हैं हम, B dash P upon BP। तो ये हमने कुछ डिस्टेंसेस लिखी है यहाँ पर। अब इसको हम देख सकते हैं कि यहाँ पर A dash B dash image की हाइट है और AB object की हाइट है, एंड B dash P क्या है, इमेज की डिस्टेंस है, और BP क्या चीज है, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है। अब यहाँ पर ये जो चीज होती है इमेज की हाइट अपॉन ऑब्जेक्ट की हाइट, इसी चीज को हम डिफाइन करते हैं मैग्निफिकेशन। ओके, सो यहाँ पर फिलहाल हम इसको लिख लेते हैं image distance, object distance and heights के टर्म में। उसको हमें साइन कन्वेंशन के साथ लिखना होगा। ये वाला रिलेशन हम पहली बार एस्टैब्लिश करने जा रहे हैं। इससे पहले हमने लेंस मेकर्स फॉर्मूला जो एस्टैब्लिश किया था उसके लिए ऑलरेडी एक स्फेरिकल सरफेस से रिफ्रैक्शन कैसे होगा वो उस फॉर्मूले को यूज करके किया था, तो वहां पे साइन कन्वेंशन नहीं यूज किया था, बट ये हमारा फर्स्ट टाइम है। सो यहाँ पर हम इसको साइन कन्वेंशन यूज करेंगे। ए डैश बी डैश, इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, ये इन्वर्टेड इमेज है, इसकी जगह हम लिखेंगे minus HI, height of the image, divided by AB which is height of the object, वो ऊपर है सो पॉजिटिव है, and B dash P, B dash P ये राइट साइड में डिस्टेंस है, रे की डायरेक्शन में इसको पॉजिटिव लेंगे, which is nothing but image की डिस्टेंस v है, divided by BP, BP left side में डिस्टेंस है और ये क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, u है। ओके सॉरी, u यहां पर क्या होगा, नेगेटिव होगा, लेफ्ट साइड में है। सो दोनों तरफ से नेगेटिव साइन कैंसिल हो गया and HI upon HO is equal to V by U आ गया है। और इसी चीज को हम क्या डिफाइन करते हैं, magnification. Okay, so magnification in case of a lens इसको हम डिफाइन करते हैं m से, which is equal to HI upon HO, ये हो जाएगा। एंड HI upon HO किसके इक्वल होगा इमेज और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के टर्म में, that will be equal to V upon U। ये है मैग्निफिकेशन। <coughs> अब जो मैग्निफिकेशन वाला टर्म है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म होता है, इससे हमें इमेज की क्वालिटी के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। जैसे अगर हमारा मैग्निफिकेशन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव होने का क्या मतलब, कन्वेंशनली ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही होता है, उसकी हाइट पॉजिटिव ही होगी। Then magnification positive आने का मतलब कि इमेज की हाइट भी पॉजिटिव ली जा रही है, that means image कैसी बन रही है, इरेक्ट बन रही है। So whenever magnification is positive that means the image is erect, okay, final image is erect and so image is erect, ये हम लिख सकते हैं। और दूसरी चीज, एंड इरेक्ट इमेजेस है, फिर वही बात, अगर सिंगल ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की बात है तो इरेक्ट इमेज होगी तो फिर वर्चुअल भी होगी, लेकिन अगर एक से ज़्यादा ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स इन्वॉल्व है तो ऐसा होगा ज़रूरी नहीं है। ओके, तो सिर्फ, लेकिन हम यहाँ पर ये बात हमेशा सही है, m positive है, ओवरऑल m positive है, that means the image, final image is erect. Okay, next, अगर m negative है सो इसका मतलब ये पॉजिटिव है, ओवरऑल वैल्यू नेगेटिव आ रही है, इसका मतलब इमेज की हाइट नेगेटिव है, that means image principal axis के नीचे बन रही होगी। So image is inverted, inverted. Okay, एक तो चीज हुई साइन, दूसरी चीज है मैग्निफिकेशन की वैल्यू। अगर इस मैग्निफिकेशन की वैल्यू जो मॉडुलस होगा उसका 1 से ज्यादा है, 1 से ज्यादा होने का मतलब ये रेशियो 1 से ज्यादा है, that means height image की ऑब्जेक्ट से ज्यादा है। सो इस केस में इमेज जो बन रही है वो इनलार्ज्ड इमेज बन रही है। सो m की वैल्यू चाहे पॉजिटिव 1 से ज्यादा हो चाहे नेगेटिव 1 से ज्यादा हो, मतलब उसका मॉडुलस 1 से अगर ज्यादा है तो एनलार्ज्ड इमेज है, एनलार्ज्ड इमेज। सिमिलरली अगर मॉडुलस m 1 से कम है, that means ये रेशियो 1 से कम है और हाइट इमेज की ऑब्जेक्ट से कम है, तो यहां पर डिमिनिश्ड इमेज होगी, ये डिमिनिश्ड इमेज होगी। सो ये मैग्निफिकेशन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म होता है और न्यूमेरिकल वैल्यू सॉल्व करने के लिए कभी कभी सिर्फ मैग्निफिकेशन की वैल्यू दे रखी होती है, तो कुछ तो हम इमेज की क्वालिटी के बारे में पता कर सकते हैं। फर्दर मैग्निफिकेशन से इमेज ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस और इमेज की डिस्टेंस के बीच में भी एक रिलेशन लिखा जा सकता है। अब हम बात करेंगे लेंसेज से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। ये सारे पॉइंट्स जो होंगे, ये सारे जो आइडियाज़ होंगे, ये कभी कभी डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, अदरवाइज जब हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो उसमें बहुत यूजफुल होते हैं ये।
<clears throat> इसमें पहला पॉइंट है कि लेंस से जो इमेज फॉर्मेशन होती है। अब लेंस क्या है? एक मीडियम है जिसका एटलीस्ट एक सरफेस स्फेरिकल हो, बाउंडेड मीडियम है। यहाँ पर हमने दोनों स्फेरिकल सरफेस ले रखा है। Now image formation हम कैसे करते हैं? ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट से लाइट रेज एमिनेट होती हैं और जितनी लाइट रेज एमिनेट होती है वो कहाँ पर आके कन्वर्ज हो रही है या कहाँ से डाइवर्ज हो रही है, वो हमारा इमेज पॉइंट होता है। अब थ्योरेटिकली कितनी लाइट रेज ऑब्जेक्ट से एमिनेट होती हैं, they can be infinite. So infinite number of rays emanate होती, बट हमें सिर्फ दो चाहिए होती हैं। वो डायग्राम फेयर रखने के लिए हमें सिर्फ दो की ही जरूरत होती है। Otherwise we can draw infinite number of light rays emanating from the object and reaching the image. So यहां पर क्या है कि लेंस इस ऑब्जेक्ट से जो रे एमिनेट हो रही है वो लेंस के हर एक पार्ट पर इंसिडेंट हो रही है। सो लेंस का हर एक part, however it small it may be, वो एक फुल लेंस की तरह से ही काम करता है। इतना पार्ट ले लें, इतना पार्ट ले लें, इतना पार्ट ले लें, every part acts as a full lens. So her part जो है ऑब्जेक्ट की फुल इमेज बनाता है। हाँ, अब यहां पर क्या होगा कि अगर हम पूरा लेंस यूज कर रहे हैं, अपर्चर ज्यादा है उसका, तो इमेज फॉर्मेशन के लिए ज्यादा लाइट इन्वॉल्व होगी। उस सिचुएशन में जो इंटेंसिटी होगी, जो इमेज की क्वालिटी होगी वो ज़्यादा अच्छी होगी। और अगर एक लेंस का छोटा पार्ट, स्मॉल अपर्चर यूज हो रहा है, तो इमेज की जो इंटेंसिटी होगी वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। सो कई बार ये क्वेश्चन आता है कि इमेज को सॉरी ये लेंस है, लेंस के एक सर्टेन पार्ट को हमने ढक दिया, ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया लाइट रेस को, तो जो इमेज है उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा? कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इमेज जैसी बन रही थी वैसी ही बनेगी, बस उसकी इंटेंसिटी पे थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा। ओके, सो इसी तरह से अब इसमें दूसरा वेरिएशन क्या होगा कि <clears throat> suppose ये लेंस है एंड ये लेंस जो है कई तरह के मीडियम से मिलके बना हुआ है। यहाँ पर ये मीडियम, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कुछ और है, इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कुछ और है, और ये वाला जो मीडियम है इसका कुछ और है। Similarly this has a different refractive index and the other part is also having different refractive index. अब यहां पर क्या है, ऑब्जेक्ट से जो लाइट रे इस मीडियम से जाएगी वो अलग मीडियम से पास हो रही है, इस मीडियम से जो जाएगी वो अलग मीडियम से पास हो रही है। सो इन सारे मीडियम से जो लाइट रे पास होगी उसका जो रिफ्रैक्शन होगा या जो कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस होगा वो डिफरेंट होगा। सो ये वाली रे कहीं किसी पॉइंट पर कन्वर्ज होगी, ये वाली यहां से जो निकलेगी वो किसी और पॉइंट पर कन्वर्ज होगी। तो इस तरह से क्या है, तो एक और चीज हम देख सकते हैं कि लेंस मेकर्स फॉर्मूला जो हमने किया था, 1 upon R1 minus 1 upon R2। तो यहाँ पर ये दोनों सरफेसेस जो है इसकी रेडियस सेम है, इनकी भी सेम है, इनकी भी सेम है, इनकी भी सेम है, इनकी भी सेम है। तो अगर कई सारे पार्ट्स हैं इसमें, कई सारे मीडियम से मिलकर बना हुआ है, सो रेडियस तो सबकी सेम है, लेकिन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबका अलग अलग है। इसी की वजह से जितने मीडियम होंगे उतनी ही फोकल लेंथ होगी, उतने ही फोकस पॉइंट्स होंगे और उतनी ही इमेज बनेगी। नंबर ऑफ इमेज भी उतनी ही होगी जितने नंबर ऑफ मीडियम है। एक केस। दूसरा केस क्या होगा इसमें, अगर लेंस जो है वो दो मीडियम से बना हुआ है, लेकिन ये मीडियम इस तरह से है, एक तरफ एक मीडियम है और दूसरी तरफ दूसरा मीडियम है, ये इस तरह से। अब क्या होगा यहां पर कि इधर से जो लाइट रे जाएगी वो पहले मीडियम से भी पास होगी और दूसरे मीडियम से भी पास होगी। कोई भी रे होगी, किसी भी पार्ट से पास हो रही हो, उसको पहले इस मीडियम में होकर जाना है, फिर उसके बाद दूसरे मीडियम में होकर जाना है। सो इफेक्टिवली लाइट एक कॉम्पोजिट मीडियम से पास हो रही है, सारी लाइट एक कॉम्पोजिट मीडियम से पास हो रही है, और ये चीज क्या है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो जाएगा उस कॉम्पोजिट मीडियम का, एंड रेडियस ऑफ कर्वेचर दोनों तरफ सेम ही है। तो इस सिचुएशन में इसकी एक सिंगल फोकस होगी और एक सिंगल ऑब्जेक्ट की सिंगल इमेज ही फॉर्म होगी। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें यह है कि यहां पर हम देख सकते हैं कि फोकल लेंथ जो है, ये चीज किसी लेंस के लिए कांस्टेंट है, वो किसी भी मीडियम में रखा हुआ हो। सो फोकल लेंथ और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये क्या है, अब हम यहां से क्या दिखा सकते हैं कि फोकल लेंथ क्या है, 1/n इसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। सो रफली we can say focal length is inversely proportional to the refractive index of the medium of lens. And we know lens वो स्नेल्स लॉ, जब रिफ्रैक्शन जब आप पढ़ते हैं तो वहां पर यह बताया जाता है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है ये लाइट की वेवलेंथ पे डिपेंड करता है, और कैसे डिपेंड करता है, इनवर्सली डिपेंड करता है, इनवर्सली, समहाउ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। So focal length is inversely proportional to refractive index, which is inversely proportional to wavelength. That means focal length somehow will be directly proportional to the wavelength of light. So जितनी ज़्यादा वेवलेंथ होगी फोकल लेंथ भी उतनी ज़्यादा होगी। That means कि अगर हम एक वाइट लाइट यूज कर रहे हैं, इस तरह से एक लेंस है और इधर से एक वाइट लाइट आ रही है, सो <clears throat> इसमें क्या है कि अलग अलग जो कलर्स होंगे, अलग अलग वेवलेंथ जो होंगी वो अलग अलग पॉइंट्स पर फोकस होंगी। एक कलर यहां फोकस हो जाएगा, अगला कलर कुछ आगे जाके फोकस होगा। सो जिसकी स्मॉल वेवलेंथ है उसकी फोकल लेंथ भी कम स्मॉल होगी। सो ये वाली जो मिनिमम फोकल लेंथ होगी, ये हमें मालूम है व्हाइट कलर में सबसे स्मॉल वेवलेंथ जो होती है वो वॉयलेट के लिए होती है। So this would correspond to the focal length for violet colour. इसी तरह से ये वाली जो सबसे ज़्यादा फोकल लेंथ है ये किसके लिए होगी, जिसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, रेड कलर जो होता है उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है। हाँ, लेकिन इस तरह की चीज़ जो है वो हमें थिक लेंसेज जब होते हैं तो उसमें ज़्यादा देखने को मिलती है। थिन लेंसेज जिस स्कोप में हम वर्क कर रहे होते हैं उसमें ये इतना ज़्यादा डेविएशन या इतना ज़्यादा सेपरेशन कलर्स के बीच में नहीं होता है। सो इफेक्टिवली वाइट लाइट जो होती है वो हमें एक ही पॉइंट पर कन्वर्ज या डाइवर्ज होती हुई दिखती है। इसी तरह से अगर हम कॉन्केव लेंस की बात करें और यहाँ से वाइट लाइट आ रही है, सो ये डाइवर्ज होगी, अलग अलग कलर्स अलग अलग फोकस से डाइवर्ज होंगे। सो इसको हम पीछे एक्सटेंड करें, एक फोकस ये होगा और दूसरा फोकस जो होगा वो यहाँ कहीं होगा। सो जो फोकल लेंथ ज़्यादा है that would correspond to the red light, और जो फोकल लेंथ कम है ये हो जाएगी वॉयलेट के लिए फोकल लेंथ। अगली चीज़ है लेंस को अगर हम कट कर रहे हैं, सो ये लेंस है और लेंस को अगर हम इस तरह से कट करेंगे तो ये चीज़ ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, we will have a plano convex lens और अ प्लेनो कॉन्केव लेंस। अगर कॉन्केव है तो इसकी फोकल लेंथ एफ है, तो जो दोनों हमें प्लेनो कॉन्वेक्स मिलेंगे लेंस, उन सब की फोकल लेंथ क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। तो हमने रेडियस ऑफ कर्वेचर चेंज कर दिया, इस तरह से कट किया है। बट अगर हम ऐसे कट करें कि रेडियस ऑफ कर्वेचर ना चेंज हो, जैसे ये लेंस है इसको हम इस तरह से कट करें, दो हाफ में डिवाइड करें, सो एक लेंस ये मिलेगा, दूसरा लेंस ये मिलेगा। ठीक, अब यहां पर क्या है, दोनों सरफेसेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर चेंज नहीं हुई है। अभी हमने बात किया लेंस का कोई एक पार्ट फुल लेंस की तरह से ही बिहेव करेगा। सिमिलरली इसकी भी रेडियस ऑफ कर्वेचर वही है, मीडियम भी दोनों का सेम है, तो दोनों की फोकल लेंथ सेम रहेगी, नहीं चेंज होगी। इसकी अगर एफ है तो इन दोनों की भी एफ ही रहेगी। ठीक, एक बात। दूसरी बात इसमें यह है कि अगर हमने इसको कट किया है और <clears throat> हमने उनको सेपरेट नहीं किया है, जस्ट कट करके वहीं पर रखा हुआ है, तो इसकी जो प्रिंसिपल एक्सिस होगी वो सेम रहेगी। जो प्रिंसिपल एक्सिस फुल लेंस की थी वही प्रिंसिपल एक्सिस दोनों हाफ की भी होगी। लेकिन अगर यहां पर हम सेपरेट कर दें, लेंसेज को हमने कट किया और एक पार्ट को दूसरे वाले पार्ट से सेपरेट करके रख दिया, अब क्या है, यहां पर प्रिंसिपल एक्सिस चेंज हो जाएगी। अब अगर हमें थोड़ा बहुत ध्यान हो तो प्रिंसिपल एक्सिस हम कैसे डिफाइन करते हैं, दोनों जो सरफेसेस होते हैं उनके सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन जो होती है वो कहलाती है प्रिंसिपल एक्सिस। सो जब तक ये दोनों सेपरेट नहीं हुए थे दोनों का सेंटर सेम था। अब जब सेपरेट कर दिया है तो इसका सेंटर यहां कहीं होगा, इसका सेंटर यहां कहीं होगा, सो इसकी प्रिंसिपल एक्सिस ये हो जाएगी और नीचे वाले लेंस की प्रिंसिपल एक्सिस कुछ और हो जाएगी। सो सेपरेट कर देने पर प्रिंसिपल एक्सिस की पोजीशन चेंज हो जाती है। एंड कई बार ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है, पर्टिकुलरली jee advance के जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें।
Last एक पॉइंट और आपसे डिस्कस करना है कि जो लेंस फॉर्मूला हमने डिराइव किया था, इमेज डिस्टेंस और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इसके बीच में जो रिलेशन होता है 1/f, तो <clears throat> ये फॉर्मूला हमें बताता है कि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस दी हुई है तो इमेज की डिस्टेंस कहां पर होगी। अगर इन सारी डिस्टेंसेस को हम टाइम के साथ डिफरेंशिएट करें, that means कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस टाइम के साथ चेंज हो रही है, इसका मतलब कि ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है with respect to the lens, and similarly image distance अगर चेंज हो रही है, that means image is also moving with respect to the lens. So यहां पर हम ऑब्जेक्ट की स्पीड और इमेज की स्पीड उनके बीच में एक रिलेशन निकाल सकते हैं। So let us differentiate this relation with respect to time. अब हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे, ये डिस्टेंस है, सो ये 1/v है, अगर हम चेन रूल से करेंगे तो ये होगा -1/v square and then dv by dt। ठीक, अब चूंकि काइनेमेटिक्स हम इतना ज़्यादा पढ़ चुके होते हैं कि कभी कभी हमें लगता है कि this is acceleration. No, this is not acceleration, this is speed of the image. And similarly यहां पर क्या होगा, माइनस साइन पहले से ही है, सो ये हो जाएगा plus 1 upon u square and then du by dt, okay, is equal to, focal length is fixed, focal length नहीं चेंज होगी इमेज एंड ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस चेंज होने पर, that means उसको जब हम डिफरेंशिएट करेंगे तो वो जीरो आएगा। अब एक बात हमें ये ध्यान रखनी है कि यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस और इमेज की डिस्टेंस है वो लेंस से ली जाती है, तो यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस या इमेज की सॉरी ऑब्जेक्ट और इमेज की जो स्पीड हम कैलकुलेट करते हैं वो लेंस के फ्रेम के साथ में करते हैं। अगर लेंस खुद मूव कर रहा होगा तब फिर ये जो वेलोसिटीज होंगी ये ग्राउंड फ्रेम में डिफरेंट आएंगी, लेंस के फ्रेम में कुछ और आएंगी। तो ये बात आपको बहुत ध्यान रखना होता है, कई बार ये भी क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है। सो इसको हम लिख सकते हैं इमेज की speed, let's call that vi, और इस टर्म को हम इधर लेकर आएंगे तो ये हो जाएगा नेगेटिव और फिर ये वाला नेगेटिव इससे कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर हमारे पास बचेगा नीचे u square और ये वाला v square cross multiply होकर यहां पहुंच जाएगा, and then we will have du by dt which is object speed. अब ये इस चीज को हम क्या लिख सकते हैं, we can write it as v by u whole square into object speed, और इसी चीज को अभी हमने एस्टेब्लिश किया, इसको हम कहते हैं मैग्निफिकेशन, इसका square whole square, this is magnification, so this would become m square V O is equal to V I. तो अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे रखी है, इमेज डिस्टेंस दे रखी है, ये सॉरी ऑब्जेक्ट की स्पीड दे रखी है, then we can find the speed of the image. अगर हमें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस मालूम हो या फिर हमें फोकल लेंथ मालूम हो तो हमें ये कैलकुलेट करना होता है। तो इस पर भी बहुत अच्छे क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं। यहाँ पर आपको यही ध्यान रखना है कि ये सारी जो स्पीड है ये फ्रेम लेंस के फ्रेम में ही कैलकुलेट की जाती है। सो <clears throat> ये थी लेंस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जितनी भी पॉइंट्स थे वो।
And next time अब आपके साथ हम डिस्कस करेंगे इस पर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स जो होंगी, ये सारी चीज़ें जो हमने डिस्कस की है refraction at spherical surface and lens से जो इमेजिंग वगैरह होती है, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। Thank you so much for being with me.